त्थ्योटूलाइड कर आज लासे हमें में बात कर रहे हैं left face, right face और face chance ठरीक चैंज थ्योटूलाइड में हम किसे तरीके से करते हैं तो देखें जानते हैं left face क्या है यदि इंस्टुमेंट में टेलिस्कूद की left side में vertical circle रहता है तो इस situation को हम कहते हैं left face जब हम किसी भी थोड़ लाइट पर कोई भी ऑपरेशने स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले जो reading ली जाती है वो left face पर लेनी चाहिए और left face पर हमें जो reading पढ़ते हैं वो हमें कैसे पढ़ने क्या है clock wise direction में पढ़नी चाहिए तो left face क्या है left face में telescope के left side में क्या होगा हमारा vertical circle होगा मैं यहाँ पर एक indication लिखे दे रहाऊ अगर telescope हमारी यहाँ है तो उसके left side में क्या होना चाहिए vertical circle होना चाहिए अगर left side vertical circle है तो उस case में हम क्या कहते हैं situation को हम कहते हैं ठोड़ लाइट की left face कहते हैं situation को ठीक है तो यह हमारा telescope और telescope के left में vertical circle होगा तो उसे क्या कहेंगे हम left face की reading कहेंगे और जब भी हम किसी भी थेओडलाइट पर कोई भी operation start करेंगे सबसे पहले जो reading लेंगे हम left face पर लेंगे उसके बाद उसी target की reading को हमें right face में लेना होगा तो अब हमें right face में करने के लिए left face से हम चाहते है right face में reading लाना आब right face कहते कैसे हैं पहले उसको समझे राइट face में क्या होगा telescope के अगर right में vertical circle हो जाता है तो उसे हम कहते हैं अगर ये telescope है और telescope के right में अगर वर्टिकल सर्किल आ जाए तो उसे हम कहते हैं उस सुच्वेशन को हम कहेंगे वर्टिकल सर्किल अगर राइट में होगा तो उसे कहेंगे राइट फेस की रीडिंग और राइट फेस की रीडिंग हम कैसे पढ़ते हैं एंटिकल लग वाइज हमें पढ़नी चाहिए तो तो अगर हम टेलेस्कोप की left में अगर vertical circle है तो उसे left face कहते हैं, टेलेस्कोप की right में vertical circle है तो उसे right face कहते हैं, तो आखिर ये हम किस तरीके से करते हैं, left face से right face में reading कैसे लाते हैं, sorry left face से right face में instrument को कैसे लाते हैं, अब ये जानते हैं, इसी को कहम कहते हैं, face change करना, यानि अग कहते हैं face को change कर दिया face change तो कैसे करते है face change को देखिए सबसे पहले हम क्या करेंगे किसी भी थ्योड़ोलाइट में एक बार transition करेंगे यहांनि face change करनी के हमें क्या करना पड़ेगा one transition प्लस उसके वहीं पर उसी केस में one swinging अगर हम कर देंगे देखिए ती का मतलब यहां पर है मैं इसको पूरा लग देता हूं एक बार हम transition करेंगे one transition दूसरा हम क्या करेंगे प्लस one swinging एक बार आप आप swinging और transition क्या है इसे पिछा लेक्टर बना चुका हूं swinging और transition आप जान देख सकते हो हाँ पर तो यहां पर भी मैं explain करता हूं देखिए सबसे पहले हम face change करने के लिए हम यह समझते हैं कि इस instrument के यह oriental axis है यह हमारी telescope है और vertical circle हमारे left में लगा हुआ है तो vertical circle हमारा का है left में तो इसको क्या कहेंगे telescope हम इसी को कहते है normal telescope और इसी situation को हम कहते है left face तो जब telescope के left side में vertical circle होगा तो left face और अगर right में होगा तो right face कहेंगे लेकिन देखिए हमें किस तरीके से convert करना है left से right में हमें एक बार transition करना हुआ transition क्या है transition web process है जिसमें horizontal axis के about इस telescope को vertical plane में 180 degree rotate करा देंगे तो उसे क्या करेंगे transition तो सबसे पहले हम face change करने लिए क्या करेंगे transition करेंगे फिर उसके बाद क्या करेंगे वर्टिकल एक्सिस के about अब वर्टिकल एक्सिस हमारी कहा होगी वर्टिकल एक्सिस हमारी यह होगी अब इस वर्टिकल एक्सिस के about आप क्या करेंगे instrument को 180 degree rotate करा देंगे तो हमें क्या करना हुगा एक बार transition इस horizontal axis के about vertical plane में rotate करा देंगे telescope को फिर क्या करेंगे इस vertical axis के about हमें पूरे instrument को horizontal plane में 180 degree move करा देंगे तो एक बार transition कर लिया दूसरी बार swinging उस वहीं पर swinging भी करना है तो अगर हम ऐसा कर देंगे तो क्या होगा face change हो जाएगा आप देखेंगे कि थेओडोलाइट में जो सर्किल हमारा telescope की left side में था वो right side में आ गया हुआ कब जब हमने एक बार transition और एक बार swinging कर लिया होगा तो अब आपको यह क्लियर हो गए होंगे doubt कि left face में vertical circle left में रहेगा और टेलिस्कोप की left में अगर vertical circle रहता है लेफ फेज वर्टिकल सर्किल अगर राइट में होता है टेलिस्कोप के तो और एक बार swinging करना होगा ऐसा करने से हमारा फेज अगर left है तो राइट हो जाएगा और राइट है तो लेफ हो जाएगा तो यह सारा process है हमारा phase change का तो students मेरी lecture आपको कैसे लग रहे है कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट करके बताएं और मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राब करना ना भूले थैंक यू